इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि स्लोगन वर्सेस एक्शन, पानी का सोर्स पता करना, किस साइज टैंक का उपयोग करना, भारत का वर्षा छाया क्षेत्र का पहचान करना, सूखा और बाढ़ एक ही क्षेत्र में क्यों आता है इसका कारण पता करना, पानी और किसान के धन के बीच का संबंध को पहचानना, भारत को पानी कैसा मिलता है ये पता करना, पानी का तल कैसे बढ़ाए ये पता करना, लाइनर के साथ तालाब बनाना है या नहीं ये पता करना, सबसे सस्ता वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बनाना, ये भी सीखेंगे हम इस वीडियो में। चलो देखते हैं। नल का पानी बचाने का ढोंग बंद कीजिए और बारिश का पानी बचाना शुरू कीजिए। नल के पानी के कुछ बूंदों को बचाने के लिए कई सारे विज्ञापन हैं, लेकिन लाखों लीटर बारिश का पानी को समुद्र में जाने से बचाने के लिए कोई विज्ञापन नहीं है। बारिश का पानी सोने की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसके बिना तो हम एक दिन भी नहीं निकाल सकते, फिर भी हम इसे gutter में बहने देते हैं। हर दिन आप नल का पानी बचाने का कोई नया स्लोगन सुनते हैं, जैसे कि दिन पर दिन दुनिया में पानी कम हो रहा है। दूसरा स्लोगन कहता है कि आपके टॉयलेट के फ्लश टैंक में ईंट रख दीजिए ताकि पानी का कम इस्तेमाल हो। पानी बचाने के लिए आपको शॉवर में पेशाब करना चाहिए। और एक स्लोगन कहता है कि नहाने का पानी को बगीचे में उपयोग कीजिए। शेविंग करते समय कृपया नल बंद कीजिए। शावर करते समय अपने दांतों को ब्रश करें। वॉशिंग मशीन को आधा भरने से बेहतर है कि पूरा भरकर कपड़े धोएं। शावर करने में आप पाँच मिनट से अधिक समय ना लें। ये सब स्लोगन हम सुनते हैं। क्या ये स्लोगन्स आपको कुछ बनावटी, हिस्टोरिकल और ढोंगी नहीं लगता, जब लाखों लीटर बारिश के पानी gutter में बह रहा है और आप कुछ ही बूंदों को बचाने की बात कर रहे हैं, जबकि लाखों लीटर स्वच्छ बारिश का पानी gutter में चले जाते हैं। बच्चों को स्कूल में बारिश को नापसंद करना सिखाया जाते हैं। जैसे ये नर्सरी राइम्स कहते हैं कि rain rain go away, come again another day, little Johnny wants to play, ये सिखाए जाते हैं। क्या ये लिटिल जॉनी बारिश में नहीं खेल सकता? आमतौर पर बच्चे बारिश में खेलना पसंद करते हैं, फिर जॉनी बारिश में खेलना पसंद क्यों नहीं करते? यह नर्सरी राइम्स गलती से नहीं है, ये इसीलिए बनाए गए हैं कि बारिश के पानी को जितना महत्व देना चाहिए उतना नहीं दे सके, इसलिए बनाए गए हैं। ऐसे राइम्स बच्चों को स्कूल में नहीं सिखाया जाना चाहिए जो बारिश को महत्व नहीं देता हो। ऐसे नर्सरी राइम्स भी एक कारण है जिसके वजह से हम बारिश को इतना महत्व नहीं देता हो। हम सब के घर के आसपास हर बरसात में लाखों लीटर बारिश के पानी बर्बाद हो जाते हैं। पृथ्वी पर गिरने के बाद कुछ ही मिनटों में बारिश का पानी बहकर gutter और नालों से समुद्र में मिल जाते हैं।
अगर बारिश का पानी को हम ज़मीन में नहीं उतार सका तो और यह बहकर समुद्र में चला गया तो धरती में पानी का तल और भी नीचे गिरता चला जाएगा। जहाँ पानी का तल गिरता है वहाँ पेड़ पौधे कम उगेंगे, जिसकी वजह से जानवर और लोगों को कम भोजन मिलेगा। पेड़ पौधे वनस्पतियां कम होने के कारण soil erosion बढ़ेगा। यह soil erosion पानी को जमीन के नीचे जाने से रोकेगा। इसके वजह से पानी का तल और भी नीचे गिरना शुरू हो जाएगा और पानी आपको कुएं और तालाबों में नहीं मिलेगा। ऐसी स्थिति में खेती करना महंगा हो जाता है और किसान खेती छोड़कर किसी और काम की तलाश में शहर की ओर चल पड़ते हैं। अनाज और सब्जी की कीमत बढ़ने लगते हैं। किसान कम होने के कारण अगले साल पशुपालन भी कम हो जाता है। यह चक्कर यूं ही साल भर साल चलते रहेगा। स्थिति पहले के तुलना में और भी गंभीर बनता रहेगा। इस खतरनाक चक्र को बहुत ही आसानी से उल्टी दिशा में घुमाया जा सकता है। इसे उलटने के लिए हमें तीन कार्य करना होगा। पहला, बरसात के पानी को रोकना है, समुद्र में बह जाने नहीं देना है। दूसरा, ऑर्गेनिक या प्राकृतिक या ZBNF या नेचुरल फार्मिंग या पर्माकल्चर खेती करें। ये सब खेती करने के तरीका बहुत ही सिमिलर है, एक जैसे ही है, कुछ छोटे मोटे डिफरेंसेस है, बाकी तो सब तरीका एक ही है। ऑर्गेनिक, प्राकृतिक, ZBNF और पर्माकल्चर, ये सब का बेसिक प्रिंसिपल से एक ही है। जीरो बजट यानी कि आपके जेब में से बीज या फर्टिलाइजर या पेस्टिसाइड इसके में कुछ पैसा खर्चा ना हो वैसे खेती करें, जिसमें केमिकल्स का उपयोग नहीं किया जाएगा और केवल हर्लूम सीड्स, हाइब्रिड सीड्स का उपयोग नहीं किया जाएगा, केवल हर्लूम सीड्स का उपयोग किया जाएगा और जिसमें हाइब्रिड बीजों का उपयोग नहीं करना चाहिए। जैविक कृषि और देशी पशु का उपयोग करें। हमें हाइब्रिड गाय या हाइब्रिड मछलियों के ब्रीड का उपयोग नहीं करना चाहिए। यह हमारे लिए नहीं बल्कि जीव जंतु और पूरे समाज के लिए हानिकारक है। ऐसे खेती में केवल स्थानीय जानवरों का उपयोग किया जाना चाहिए। इंडियन सबकॉन्टिनेंट के बाहर के जानवरों का उपयोग कभी भी नहीं, किसी भी हालत में नहीं किया जाना चाहिए। हमें एक सस्टेनेबल फूड साइकिल बनाना है जिसमें फसलों को, जानवरों को और मनुष्यों को पानी का उपयोग सस्टेनेबल तरीके से करना है। इस तरीके से soil erosion कम होगा और जमीन में पानी का तल ऊंचा उठने शुरू हो जाएगा। साल दो साल में सूखी हुई नदियां फिर से बहने लगेगी। भारत में ऐसा हुआ है और भारत के सबसे सूखे इलाका राजस्थान में हुआ है। राजस्थान के अलवर जिले में हुआ है, जहां अब छह सूखी नदियां फिर से पूरी शान से बहती है। अगर ये राजस्थान में हो सकता है तो भारत के किसी भी गांव में या जिले में हो सकता है। जब पानी का लेवल बढ़ता है तो खेती करना आसान और सस्ता हो जाता है। तब शहरों से अधिक लोग कृषि में लौट आएंगे और अधिक से अधिक लोग खेती करना शुरू करेंगे। किसानों को कृषि में लौट आने के कारण अगले साल कृषि और फिर इसके कारण पशुपालन भी बढ़ने की संभावना है। यह चक्कर यूं ही साल भर साल चलता रहेगा।
लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि बारिश पानी का सोर्स नहीं है, वो एक जरिया है। पृथ्वी पर समुद्र ही पानी का एकमात्र सोर्स है। बारिश समुद्र के पानी, पीने योग्य पानी पृथ्वी तक पहुंचाने का केवल एक जरिया है। जैसे सूरज के वजह से समुद्र का पानी शून्य खर्चे पर डिसैलिनेट होकर बारिश बनकर धरती पर गिरती है, वैसे ही हम भी सौर ऊर्जा से शून्य खर्चे पर समुद्र के पानी को नमक और पानी अलग करके बहुत ही आसानी से डिसैलिनेट कर सकते हैं। पृथ्वी का सत्तर फीसदी हिस्सा पानी से बना है, इसलिए जब तक सूरज की गर्मी है तब तक धरती पर बारिश कम नहीं हो सकता। कम से कम जब तक समुद्र जल को इवेपोरेट करने के लिए कुछ गर्मी है सूरज के रोशनी में, तब तक धरती पर बारिश कम नहीं हो सकता। इस प्रकार किसानों को लगता है कि बारिश के बिना वह पूरी तरह से असहाय है। प्रकृति ने हमें समुद्र का पानी उपलब्ध कराया है जो लोगों के आवश्यकताओं के मुकाबले कई गुना अधिक है। ये हमारे लिए डिसैलिनेट करके उपयोग करने के लिए है। मानव भी अजीब है, हम शून्य खर्चे के डिसैलिनेट बनाने में रुचि नहीं रखते हैं, लेकिन हम यह पता लगाने में अधिक रुचि रखते हैं कि चंद्रमा पर पानी है या नहीं। यह सच है कि पानी के बिना पृथ्वी पर जीवन नहीं हो सकता। पानी की उपलब्धि का संबंध में भारत कहाँ है, क्या आपको पता है? क्या भारत को पर्याप्त पानी मिलता है? क्या भारत एक जल दुर्बल राष्ट्र है? वास्तव में बर्फ के पिघलने से भारत के उत्तरी हिस्से को पूरे साल पानी मिलता है। पूरे दुनिया में देखो तो भारत में सबसे ज्यादा बारिश होते हैं। भारत का कोस्टल एरिया भी काफी बड़ा है। इसका मतलब है कि समुद्र जल का डिसैलिनेशन बहुत बड़ा और आसान बिजनेस अपॉर्चुनिटी है। भारत को हिमालय के पहाड़ों से बर्फ पिघलने के कारण 50% फीसदी और बारिश के कारण 50 फीसदी पानी मिलता है। दुनिया के रिवर डिस्चार्ज रेट यानी बहाव के तेज में गंगा नदी चौथे स्थान पर है। रिवर डिस्चार्ज रेट का मतलब है पानी का बहाव या वॉल्यूम ज़्यादा हो। अमेज़न, कॉन्गो और ओरिनोको नदी गंगा नदी से ज़्यादा गति से बहते हैं। भारत में न केवल गंगा है बल्कि ऐसे कई सारे नदियां हैं जो लगभग गंगा जैसे ही है, जो प्राकृतिक द्वारा बनाई गई है। हिमालय क्षेत्र में बर्फ पिघलने से निकली यमुना, ब्रह्मपुत्रा, बेतवा, गोमती, अलकनंदा, भागीरथी, सोन, गैंगटोक आदि। इसके कारण लैंड एरिया की तुलना में फ्रेश वाटर अवेलेबिलिटी भारत को दुनिया में सबसे ज़्यादा है। दूसरे नंबर पर है कनाडा। भारत दुनिया का सातवां बड़ा देश है, लेकिन भारत का दस फीसदी एरिया ताजे पानी से भरा है। इन कारणों से भारत के वर्षा छाया क्षेत्र को छोड़कर भारत कभी भी सूखे का अनुभव नहीं कर सकता है। वर्षा छाया पर्वतीय क्षेत्र के स्थानों के किनारे हवा से दूर एक सूखे क्षेत्र है, जिसमें राजस्थान, मराठवाड़ा, विदर्भ, तेलंगाना, नॉर्दर्न कर्नाटका और तमिलनाडु के क्षेत्र आते हैं।
इन सभी क्षेत्र में हर साल छः से नौ महीने सूखे की स्थिति का अनुभव करते हैं। ध्यान दीजिए, जहाँ भी पानी का लेवल गिरता है उस क्षेत्र गरीबी के चपेट में आ जाते हैं। लोग बेरोजगार हो जाते हैं। जीवन के दैनिक दिनचर्या हर साल छः से नौ महीने तक टूट जाती है। इन जगहों पर कृषि पर निर्भर लोगों का जीवन बहुत कठिन है। यह अजीब स्थिति है क्योंकि भारत में दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश होती है। दुनिया के सबसे सुंदर, विशाल और सबसे ज़्यादा Rainwater Harvesting स्ट्रक्चर्स भारत में है और हर एक Rainwater Harvesting structure Taj Mahal जैसा खूबसूरत है। केरल में इतने विशाल बारिश होने के बावजूद nalukettu के अंदर बीच में सुंदर पानी की टैंक होते थे। ऐसे घर को nalukettu कहते थे, जहां चारों तरफ से कमरे होते थे और बीच में आंगन। पानी घर को ठंडा करने में मदद करता था और गर्मियों में बच्चों को खेलने के लिए स्विमिंग पूल की तरह इस्तेमाल किया जा सकता था। सोचने का बात यह है कि भारत ने बारिश के पानी बचाने के लिए इतने विशाल टैंकों को निर्माण करने का कार्य क्यों रोक दिया गया है। भारत को इन टैंकों का निर्माण बाद वाले क्षेत्र और सूखे इलाका दोनों में करना था। फिर भारत आज ऐसे क्यों नहीं करता? इसे समझने के लिए हमें इतिहास में जाना होगा। ब्रिटिश राज के 200 वर्ष के दौरान अंग्रेजों ने इन Rainwater Harvesting स्ट्रक्चरों के निर्माण को रोक दिया गया। कृषि के लिए सभी सहायता बंद किया गया था। ब्रिटिश ने भारतीय कृषि को जानबूझकर बर्बाद कर दिया।
भारत को 200 वर्ष में ब्रिटिश ने सबसे अमीर देश से सबसे गरीब देशों में से एक बना दिया। उस समय भारत पूरे विश्व भर में हर चीज एक्सपोर्ट किया करता था, लेकिन ब्रिटिश के राज के बाद भारत को एक इम्पोर्टिंग नेशन बना दिया गया। भारतीय हॉलोकॉस्ट। भारत एक ऐसे देश है जिसमें मानसून कभी विफल नहीं हुआ। जून के पहले हफ्ते में ही हर साल हाजिरी देता है। देश भर में कई सारे नदियां हैं। लगभग हर घर, मंदिर और मस्जिद, इन सभी जगहों पर एक Rainwater Harvesting तालाब है। और कई साल पहले बनाए गए ऐसे कई हजारों विशाल Rainwater Harvesting स्ट्रक्चर देश भर में है। ब्रिटिश ने 12 महान अकालों का रिकॉर्ड बना दिया। भारत में ऐसी स्थिति पहले कभी नहीं रही और न ही कभी होगा। इन 12 अकालों ने 19 मिलियन भारतीय की जान ले ली। अगर आपको तुलना करना है तो समझ लीजिए कि हॉलोकॉस्ट में 6 मिलियन जूस का हत्या किया गया था। ये संख्या उन 6 मिलियन जूस से 3 गुना अधिक है। ब्रिटिश ने जनसंख्या कम करने के लिए और बेरोजगारी बढ़ाने के लिए अकाल की स्थिति पैदा किया था। पानी के बिना किसान बेरोजगार हो जाते हैं और इन बेरोजगार किसानों को ब्रिटिश अपने सेना में रेलवे, फॉरेस्ट, पुलिस और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में क्लर्क्स और मजदूरों के रूप में भर्ती करते थे, इसलिए कि वे भारतीय ब्रिटिश के साथ मिलकर भारतीयों पर ही शोषण और अत्याचार करने में ब्रिटिश का मदद करें। यह एक दुखद ट्रेजेडी है कि ब्रिटिश से आज़ादी मिलने के 70 साल के बाद आज भी उसी ब्रिटिश कानूनों के इस्तेमाल करके अपने ही गवर्नमेंट अपने पर शोषण और अत्याचार करते हैं। गवर्नमेंट किसानों को सब्सिडी देती है, लेकिन Rainwater Harvesting में कोई भी काम नहीं किया जाता है। अपने दम पर काम करने वाले लोग जैसे नाना पाटेकर और आमिर खान ने Rainwater Harvesting पर लोकल और स्टेट गवर्नमेंट से भी कई गुना अधिक काम किया है।
लाखों लोगों ने मिलकर श्रमदान किया। 45 दिन की छोटी सी अवधि में 8,261 करोड़ लीटर पानी जमा करने की क्षमता का निर्माण किया।
आज भारत में वर्षा जल को कोई नहीं बचाता, न ही शहरों में रहने वाले लोग बचाते हैं, न गांव में रहने वाले लोग बचाते हैं और न ही वर्षा छाया क्षेत्र में रहने वाले लोग। चलिए देखते हैं कि बारिश का पानी धरती पर गिरने पर किस प्रकार काम करते हैं। बारिश के पानी धरती पर गिरने पर ग्रेविटी उन बूंदों को धरती के अंदर खींचने का कोशिश करते हैं, लेकिन पानी को धरती के अंदर जाना है तो सरफेस एरिया पर छोटे-छोटे प्राणी और जीव जंतु के किए हुए छेद और टनल्स होना जरूरी है, तभी ही पानी धरती के अंदर पहुंच पाती है। धरती के अंदर जाकर ये छोटे-छोटे बूंद कई लाख लीटर पानी में इकट्ठा हो जाते हैं। इन्हें अंडरग्राउंड एक्विफर्स भी कहते हैं।
ज़मीन के ऊपर पानी पकड़ के रखना बहुत ही कीमती और मेहनत का काम है, लेकिन पानी को ज़मीन के नीचे पकड़ना बहुत ही आसान और सस्ता काम है। ज़मीन के ऊपर बारिश का पानी आप एक बकेट में पकड़ सकते हैं और एक फुटबॉल स्टेडियम के उतना बड़े तालाब में भी पकड़ सकते हैं। ये आपके पास कितना जगह है उस पर निर्भर है। लेकिन बारिश का पानी ground well और borewell के माध्यम से ज़मीन के अंदर भेजना सबसे आसान, कम मेहनत और कम खर्चे का मार्ग है। जिस तरह हमें रेन रेन गो अवे का नर्सरी राइम सुनाकर बारिश से नफरत करना सिखाए जाते हैं, उसी तरह हमें उन दीमक, डंग बीटल, केचुआ, चूहा, सांप आदि कीड़ों को मारने भी सिखाया जाता है जो Rainwater Harvesting में मदद करता हो। और हम उसी तरह आज भी भारतीय कृषि संस्थानों में गलत तरह के केचुओं का उपयोग करके वर्मीकल्चर करना सिखाए जाते हैं, जिससे Rainwater Harvesting पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। दीमक, डंग बीटल, केचुआ, चूहा, सांप आदि जैसे जीव जंतु बारिश के पानी को जमीन के अंदर भेजने में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। वर्मीकल्चर earthworm सरफेस फीडर है, जमीन के ऊपर ही रहते हैं, वे जमीन के नीचे जाकर जमीन में छेद नहीं करते हैं। Rainwater Harvesting में केचुआ प्रमुख भूमिका निभाते हैं। केचुआ तीन प्रकार के होते हैं, एपिजिक केचुआ, एंडोजिक केचुआ, तीसरा प्रकार का केचुआ है अनेसिक केचुआ। एपिजिक केचुआ सरफेस क्रॉलर है, जमीन के ऊपर ही रहकर कचरा खाकर अपने जीवन बिताते हैं। यह तीनों में से सबसे बेकार किस्म के केचुआ है। यह मुख्य रूप में वर्मीकल्चर के लिए उपयोग किया जाता है। एंडोजिक केचुआ मिट्टी खाकर जीवित रहते हैं, यह मिट्टी के अंदर हॉरिजॉन्टल नेटवर्क बनाते हैं। तीसरा प्रकार का केचुआ है अनेसिक केचुआ, ये सबसे अच्छा Rainwater Harvesting करने वाला केचुआ है। इसे फ्रेश लिटर फीडर भी कहा जाता है और यह जमीन में दो मीटर तक गहरा छेद बना सकते हैं। जमीन में ऐसे लाखों करोड़ों छोटे छोटे छेद बनाकर यह बारिश के पानी को जमीन के अंदर जाने में मदद करते हैं। इन जीव जंतुओं को केमिकल फर्टिलाइजर और केमिकल पेस्टिसाइड्स डालकर मारने से Rainwater Harvesting पर बहुत भारी नुकसान होता है। इन जीव जंतुओं को मिट्टी में न होने के कारण मिट्टी कड़क हो जाते हैं और बारिश के पानी जमीन के ऊपर से ही बह जाते हैं और भूमिगत टैंकों में नहीं पहुंचता। इस तरह सड़कों और नालों में से लाखों लीटर बारिश का पानी बह जाते हैं। बारिश के पानी की विशाल मात्रा जो लाखों केचुओं ने आसानी से संभाला था, ड्रेनेज सिस्टम को बहुत ही जल्दी ठप कर देता है और इसके कारण बाढ़ आते हैं। आज एक तरफ गर्मियों में सूखा पड़ते हैं और उसी क्षेत्र में बारिश के समय में बाढ़ आते हैं। यह न केवल भारत में बल्कि अन्य देशों में भी एक बड़ी समस्या बनती जा रही है। सूखे और बाढ़ का एक कारण हरित क्रांति है।
जहाँ हाइब्रिड और जीएमओ बीजों के साथ केमिकल फर्टिलाइजर और जहरीली कीटनाशकों का इस्तेमाल किया जाता था। इन हानिकारक केमिकल फर्टिलाइजर और जहरीले कीटनाशकों ने मिट्टी में सभी जीव जंतुओं को मार दिया है और मिट्टी को इतना कठोर बना दिया कि उसमें बारिश का पानी नहीं उतर पाता। रासायनिक खेती से हुई हानिकारक प्रभावों को climate change और global warming का दोष देना ठीक नहीं। किसान बहुत ही आसानी से अपने लिए पानी का इंतजाम कर सकता है। सबसे पहले उसको तालाब बनाना होगा। बिना तालाब वाला किसान को किसान नहीं मजदूर कहते हैं। प्रत्येक किसान का खेत का 10 फीसदी हिस्सा तालाब होना चाहिए। कम से कम तालाब का सरफेस एरिया 2000 स्क्वायर फीट और गहराई 5 फीट होना चाहिए। इस तालाब में प्लास्टिक लाइनिंग का उपयोग नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि बारिश का पानी जमीन के नीचे नहीं जाएगा। पहले ही बौछार पर आपको दस हजार क्यूबिक फीट पानी मिलेगा। अगर प्लास्टिक लाइनर होगा तो पूरे तीन महीने में आपको केवल दस हजार क्यूबिक फीट पानी मिलेगा और अगर प्लास्टिक लाइनर नहीं होगा तो बारिश गिरने के कुछ ही घंटों में यह दस हजार क्यूबिक फीट पानी जमीन के अंदर चला जाएगा और फिर अगले बारिश पर और दस हजार क्यूबिक फीट पानी फिर से जमीन के अंदर चला जाएगा। दस हजार क्यूबिक फीट पानी का मतलब है दो लाख अस्सी हजार लीटर पानी। करीबन हर दूसरे या तीसरे दिन तीन लाख लीटर पानी आपकी जमीन के अंदर चला जाएगा। हर दिन यह बारिश का पानी जमीन में इकट्ठा होगा। यह बारिश के अंत तक हर दिन इसी तरह दोहराएगा। बारिश के अंत तक तालाब अधिक समय तक भरा रहेगा। इस प्रकार हर दूसरे या तीसरे दिन करीबन तीन लाख लीटर पानी जमीन के अंदर एकत्र होगा। ऐसे तालाबों में मछली भी पाल सकते हैं। सबसे अच्छी पर्ल स्पॉट मछली है क्योंकि यह उन मछलियों में से है जिन्हें नमकीन पानी से मीठे पानी में भी लाया जा सकता है, अगर मीठा पानी को धीरे धीरे नमकीन पानी में मिलाई जाए तो। इसलिए यह मच्छी को पालना बहुत ही आसान है। यह मछली का यह खासियत है कि पर्ल स्पॉट मछली बड़ी संख्या में प्रजनन करती है। स्वाद में भी बढ़िया है। स्वाद में कुछ पॉम्फ्रेट मछली या तिलापिया मछली जैसे है।